इस वीडियो के अंदर मैं लेवल टू के एक लैब्स का Solution प्रोवाइड करने वाला हूँ। इस लैब्स का नेम होने वाला है video intelligence quick start and इसके अंदर टोटल थ्री टास्क है। पहला टास्क ये है कि इनेबल करना वीडियो इंटेलिजेंस एपीआई को, सेटअप ऑथराइजेशन टास्क टू है एंड टास्क थ्री में make an innovative video request. ठीक है, तो जल्दी से कर लेते हैं। सिंपली स्टार्ट लैब पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपको क्रेडेंशियल मिल जाएंगे, इसे लॉगिन कर लेना। पासवर्ड को सिंपली कॉपी करना, यहाँ पे क्लाउड कंसोल में ओपन कर लेना। यहाँ पे जो भी आपको क्रेडेंशियल दी गई इसे लॉगिन कर लेना। I understand पे सिंपली क्लिक करना। टर्म ऑफ सर्विस पे यहाँ पे चेक कर देना एंड एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आ जाना यहाँ पे इंस्ट्रक्शन सेक्शन में टास्क वन पे आ जाता है। टास्क वन में यहाँ पे इनेबल करना है एक एपीआई को, तो बेसिकली ऑलरेडी इसके अंदर ये वाला एपीआई इनेबल्स है। बाकी यहाँ पे एक दो बेसिक कमांड है, gcloud auth list, gcloud config list project, इसको भी रन करवा लेना। पहला टास्क में enable the video intelligence API जो कि ऑलरेडी इनेबल्ड है, इसके लिए टास्क टू में आ जाता है। बेसिकली टास्क टू के इस वाले कमांड को कॉपी कर लेते हैं एंड ऑथराइजेशन सेटअप करने के लिए यहाँ पे हमको क्लाउड सेल को ओपन कर लेना है। बेसिकली यहाँ पे क्लिक करना, ये ओपन हो जाएगा। कंटिन्यू पे सिंपली क्लिक करना एंड जो बेसिक कमांड है gcloud auth list and gcloud config list project उसको यहाँ पे रन करवा देते हैं। देन हम आगे के काम कर रहे होंगे। बेसिक कमांड हमने रन करवा लिया एंड टास्क टू में आ जाना। बेसिकली इस कमांड को कॉपी करना, यहाँ आना क्लाउड सेल में पेस्ट करना, इंटर क्लिक करना, ये आपका टास्क कंप्लीट हो जाएगा। दो नंबर वाली कमांड को कॉपी करना, इसमें थोड़ी सी चेंजेस करनी है आपको। यहाँ पे प्रोजेक्ट आईडी चेंज करना है, इसके लिए यहाँ पे नोटपैड ओपन कर लेना। नोटपैड में यहाँ पे अगर पेस्ट करना जो आपने कमांड कॉपी किया था, यहाँ पे जीसीपी प्रोजेक्ट को कॉपी कर लेना एंड यहाँ पे प्रोजेक्ट आईडी का नेम चेंज करना होगा। यहाँ पे जो वन टू थ्री करके लिखा हुआ है जीसीपी योर प्रोजेक्ट वन टू थ्री करके, इसको साइड कर देना एंड एट द रेट को रहने देना। यहाँ पे पेस्ट कर देना अपने जीसीपी आईडी को, कंट्रोल ए से सारे को कॉपी कर लेना एंड यहाँ पे आना क्लाउड सेल में एंड यहाँ पे अगर पेस्ट कर देना एंड यहाँ पे सिंपली क्लिक ऑन इंटर, यहाँ पे ये टास्क भी आपका कंप्लीट हो रहा होगा। एंड आ जाता है लाइन नंबर थर्ड वाले कमांड पे, इसको कॉपी करना एंड यहाँ आना क्लाउड सेल में इसको भी पेस्ट करना, रन करवा देना। देन यहाँ पे आना लाइन नंबर फोर की कमांड को कॉपी करना, इधर आना एंड यहाँ पे अगर पेस्ट कर देना, सिंपली क्लिक ऑन इंटर, ये भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। चेक माई प्रोग्रेस पे सिंपली क्लिक करते हैं, ये टास्क कंप्लीट हुआ नहीं, यहाँ से पता चल जाएगा। यस, ये कंप्लीट हो चुका है। एंड अब हमें यहाँ पे करना है रिक्वेस्ट जेसन फाइल एक क्रिएट करना है, तो सिंपली यहाँ पे आना है, इस कमांड को कॉपी करके यहाँ पेस्ट करना है, क्लिक ऑन इंटर, ये आपका हो जाएगा। एंड देन आना स्क्रॉल करके नीचे ये वाले कमांड को कॉपी करना, इधर आना क्लाउड सेल में पेस्ट करना, क्लिक ऑन इंटर, ये भी आपका हो जाएगा। एंड देन इसको कॉपी करना, पेस्ट करना, क्लिक ऑन इंटर, ये भी आपका कंप्लीट, ये भी आपका कंप्लीट हो रहा होगा। इस तरह की आउटपुट आएगी, मतलब काम आपका सही जा रहा है। Simply click on check my progress, देखिए टास्क आपका कंप्लीट हुआ या नहीं। तो यस, यहाँ पे अपनी टास्क कंप्लीट हो जाएगी। इन लैब पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे सबमिट करते हैं, कुछ रेटिंग दे देंगे एंड ये लैब्स कंप्लीट हो जाएगा। मिलते हैं इस तरह की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, thank you.